हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने जा रही हूँ वेज मंचूरियन और noodles की recipe. बनाने में आसान, खाने में टेस्टी और बहुत ही सिंपल recipe. चलिए इसे बनाना फटाफट शुरू करते हैं। ये मैंने खूब सारी सब्जियाँ ली हैं, बंद गोभी, शिमला मिर्च, गाजर, प्याज और हरे प्याज। बंद गोभी को मैं बिल्कुल रफली चॉप कर लूँगी। इस तरीके से रफली चॉप करने के बाद ना चॉपर होगा ना इस तरीके का, उसमें डालकर मैं बिल्कुल बारीक क्रश कर लूँगी, क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा बारीक भी हो जाता है और टाइम भी नहीं लगता, जल्दी जल्दी ये हो भी जाता है। कुछ इस तरीके का देखिए बिल्कुल बारीक हो चुका है। तो इसे मैं एक कटोरे में डाल लूँगी। इसी तरीके से रफली चॉप कर लेंगे गाजर। गाजर को भी बिल्कुल इसी तरीके से रफली चॉप कर लूँगी और इसी तरीके से मैं चॉपर में डालकर सभी को क्रश कर लूँगी। इससे हमारा ना काफ़ी टाइम बचता है। तो गाजर भी देखिए इस तरीके से क्रश हो चुका है, तो मैं इसे बंद गोभी के साथ ही डाल दूँगी। इधर शिमला मिर्च को भी बिल्कुल बारीक में कट कर लूँगी, इसे मैं क्रश नहीं करूँगी, सिर्फ बारीक कट कर लेंगे। और इधर हरी मिर्च भी। तो सारी सब्जियाँ हमने स्टेप बाय स्टेप सभी काट ली हैं और प्याज को भी बिल्कुल बारीक काट लेंगे। आप इसमें चॉपर भी, भी कर सकते हैं, पर मैं इसे बारीक ही काट लूँगी। इस तरीके से आप देख सकते हैं सारी सब्जियाँ बंद गोभी, गाजर, शिमला मिर्च, प्याज कट चुके हैं। एक चौथाई चम्मच काली मिर्च और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर इसमें हम दो स्पून कॉर्नफ्लावर और एक स्पून मैदा डालेंगे। इससे बाइंडिंग अच्छी होगी। सभी को अच्छी तरीके से मिला देंगे। मिलाने के बाद देखिए इसके जब बॉल बनाएंगे ना तो बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। इसी तरीके से सारे बॉल हमने तैयार कर लिए। फ्राई पैन लेंगे, फ्राई पैन में तेल गर्म होने के लिए रख देंगे। तो जब तेल गर्म हो जाए तो एक एक करके सभी मंचूरियन को हम हाई फ्लेम पे ही पहले तलेंगे। इस बात का ध्यान रखें, जब भी मंचूरियन हम फर्स्ट स्टेज पे तलें ना तो हाई फ्लेम पे ही तलेंगे। जब इसका कलर कुछ इस तरीके से दोनों ब्राउन हो जाए कुछ इस तरीके से, तो इसे अलट पलट करके कंटिन्यू हम इसे इस तरीके से सेकेंगे और इस तरीके का कलर हो जाए तो इसे एक एक करके सभी को निकाल लेंगे। फ्राई पैन लेंगे, फ्राई पैन में बारीक कटा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च डालेंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अच्छा, इसे कंटिन्यू हिलाते रहेंगे। जब इसका कलर कुछ इस तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो अब बारीक कटा हुआ हम प्याज और कुछ टुकड़े हम हरे प्याज के भी डाल देते हैं। इससे टेस्ट अच्छा आएगा। और बारीक कटे हुए हरी शिमला मिर्च सभी सब्जियों को डालने के बाद इसे कंटिन्यू हम हाई फ्लेम पे ही हाई फ्लेम पे भूनेंगे जब तक ये अच्छी तरीके से सोटी हो रहे हैं। तो ये मैं एक बाउल में कॉर्नफ्लावर ले रही हूँ एक स्पून, इसमें तो ठंडा पानी डालकर इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। जब इस स्मूथ सा पेस्ट कुछ इस तरीके से दिखाई देगा तो ये देखिए ये हमारा पेस्ट भी बिल्कुल बनकर तैयार है। इधर हमारी सब्जियां भी बिल्कुल परफेक्ट भुन चुकी है। तो अब इसमें सोया सॉस, रेड सॉस और विनेगर डालकर अच्छी तरीके से मिलाएंगे। इसे कंटिन्यू हिलाएंगे ताकि ये अच्छी तरीके से जो हमने सब्जियां डाली है ना उसके साथ मिल जाए। देखिए अच्छी तरीके से कंटिन्यू हम हिलाते रह रहे हैं। जब ये अच्छी तरीके से कुछ इसका कलर हो जाए तो अब जो हमने कॉर्नफ्लावर का पेस्ट डाला था इस स्टेज पर डालकर अच्छी तरीके से मिलाएंगे। इसे कंटिन्यू हिलाएंगे ताकि जो ये सोया सॉस का कलर और अच्छी तरीके से आ जाए और देखिए जब इसमें उबाल आ जाए तो ये कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो थोड़ा सा पानी मैं ऐड कर रही हूँ क्योंकि इसमें मुझे Noodles के साथ खाना है तो इसे ग्रेवी ही रखूँगी, सूखा नहीं बनाऊँगी। तो इस तरीके से जब इसमें उबाल आ रहा है तो इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च डालेंगे। इससे भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। कंटिन्यू हिलाएँगे और इसे मीडियम फ्लेम पे ही पकने के लिए रख देंगे। जैसे जैसे ग्रेवी हमारी पकेगी ना तो ये ठीक होती जाएगी और इसे कंटिन्यू हिलाएँगे ताकि जो हमने कॉर्नफ्लावर डाला है ना वो अच्छी तरीके से मिल जाए और ग्रेवी भी थिकी हो जाए। जब तक ग्रेवी पक रही है, इधर हम एक गर्म पानी रख दिया था तो उबलने के लिए सारे Noodles को हम उबालने के लिए रख देंगे। इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे ताकि ये अच्छी तरीके से चिपके ना। इधर हम सब जब तक Noodles हमारे उबल रहे हैं तो सब्जियों को भी बिल्कुल बारीक कट ले रहे, कर ले रहे हैं। तो इसमें हम शिमला मिर्च, प्याज और बंद गोभी को बिल्कुल बारीक कट कर लेंगे इस तरीके से। जैसे हम Street style बनानी है तो जैसे बाहर सब्जियों को बिल्कुल इस तरीके के बिल्कुल पतले पतले साइज काटते हैं ना, इस तरीके से काट लेंगे। ये देखिए शिमला मिर्च, प्याज और बंद गोभी बिल्कुल बारीक कट चुकी है। इधर हम बीच बीच में इसको हिलाते भी रहेंगे ताकि ये Noodles ऊपर नीचे हो जाए तो अच्छी तरीके से पक जाए। इधर देखिए जो हमने मंचूरियन फ्राई किए थे ना, वो भी देखिए कितनी क्रिस्पीनेस और बिल्कुल अच्छी तरीके से पक चुके हैं। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं पकौड़ों के रूप में या स्टार्टर के रूप में। इधर इधर देखिए जो हमारे Noodles है वो भी अच्छी तरीके से उबल चुके हैं। तो इसे देखिए जो ऊपर ऊपर का वाइट है ना उसे निकाल देते हैं, जो झाग कहते हैं इसे, और इसे टच कर कर देखते हैं। देखिए बिल्कुल परफेक्ट ये अच्छी तरीके से पक चुका है। तो गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और देखिए दूसरा में मैं इस तरीके से दिखा रही हूँ, अच्छी तरीके से पक चुका है। गैस का फ्लेम बंद करने के बाद इसे जालीदार कंटेनर में निकाल लेंगे, फ्राई पैन लेंगे, फ्राई पैन में बारीक कटा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च डाल देंगे और इसे हाई फ्लेम पे ही भूनेंगे जब तक ये अच्छी तरीके से ना भुन जाए। इसे अदरक लहसुन का टेस्ट बिल्कुल ना आ जाए, इस तरीके से भूनेंगे और बारीक कटा हुआ प्याज, शिमला मिर्च और बंद गोभी को डालेंगे। जब तक Noodles में सब्जियां ना डले ना तो स्वाद नहीं आता। और Street style बनाना है तो सब्जियां बिल्कुल भरपूर डालेंगे हमें। अब इसमें soya sauce, vinegar, red sauce और ग्रीन सॉस डालकर इसे अच्छी तरीके से मिलाएंगे। इसे तब तक मिलाएंगे जब तक ये अच्छी तरीके से ना मिले। और इसका कलर भी देखिए कितनी अच्छी तरीके से जो हमने सोया सॉस डाले हैं ना ब्लैक वाले, उससे इसका कलर देखिए कितना अच्छी तरीके से आया है। हाई फ्लेम पे इसे कंटिन्यू हम पकाएंगे ताकि सब्जियां भी थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए और जो हमने जितने भी सॉस डाले ना वो अच्छी तरीके से पक जाए। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च, और ज़्यादा स्पाइसी चाहते हैं तो इसमें लाल मिर्च और ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरीके से डाल मिला देंगे। ध्यान रहे नमक थोड़ा कम ही डालेंगे क्योंकि हमने इन सभी सॉसों में एक्स्ट्रा नमक होता ही है। अच्छी तरीके से मिलाएंगे, इसे कंटिन्यू हिलाते जाएंगे जब तक ये अच्छी तरीके से ना मिल जाए। देखिए जब ये मिल रहे हैं ना हमारे Noodles तो वेज के साथ तो कितने देखने में अभी से यम्मी लग रहे हैं तो सोचिए खाने में कितने यम्मी होंगे। इस तरीके से सभी को मैं मिला दूँगी और देखने में कितना यम्मी लग रहा है। ऊपर से स्प्रिंग अनियन डालकर इसे रेडी कर लेंगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं हमारे Noodles बिल्कुल बनकर तैयार है। ये सुपर टेस्टी Noodles, इसे हम Veg Manchurian के साथ खाएँगे ना तो इसका टेस्ट डबल ही हो जाएगा। इधर हमारी ग्रेवी भी हमने जो मीडियम फ्लेम पे रखी थी ना, वो भी अच्छी तरीके से पक चुकी है। तो एक एक करके सभी मंचूरियन को डाल देंगे और इसे कंटिन्यू थोड़ा सा ही हिलाएंगे, ज़्यादा नहीं हिलाएंगे, नहीं तो मिक्स हो जाएंगे। ऊपर से स्प्रिंग अनियन डालकर इसे भी रेडी कर लेंगे। ये देखिए सुपर टेस्टी Veg Manchurian बनकर तैयार है। देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। चलिए नेक्स्ट प्रोसेस के लिए चलते हैं। तो इसे जब प्लेट में हम डाल रहे हैं ना तो देखने में बहुत ही यम्मी और खाने में तो इमेजिन कर सकते हैं कितना टेस्टी होगा। और चाइनीज़ डिश तो वैसे ही बच्चों को आजकल बहुत पसंद है। तो मेरी बेटी का बर्थडे था तो इसमें बच्चों ने कहा मम्मी आज हमें पनीर की सब्ज़ी नहीं खानी, आज तो हमें कुछ चाइनीज़ डिश खानी है। तो अब मैंने सोचा क्या बनाऊं, तो फिर याद आया कि Veg Manchurian और Noodles बना लेते हैं, इससे का-, इससे काम भी इजी रहेगा और बनाने में भी बच्चे इंटरेस्ट लेके खाएंगे। देखिए हमारी सुपर टेस्टी Veg Manchurian और Noodles की recipe बनकर तैयार है। और जब ये खाएंगे ना तो टेस्ट बिल्कुल अमेजिंग। इस recipe को आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए कितनी सॉफ्ट है, मैं आपको इसको तोड़ कर भी दिखा रही हूँ वेज को मंचूरियन को कितनी सॉफ्ट है। इसे अब इसके साथ मिलाकर खाइए, यम्मी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट्स और शेयर कीजिए।